जालोर के सांचौर इलाके में चर्चा का विषय है। क्या वही रिपोर्ट जिसकी जांच करवा रहे हैं पुलिस अधीक्षक सांचौर जिले के सभी थाना प्रभारियों से। खबर की हमने नाम उजागर किए, इसके बाद हड़कंप मचा हुआ है बड़े बड़े रसूखदार लोगों के मन में। और इसका political analysis की हमने बात की थी कि कारण राजनीतिक है निश्चित तौर पे, वरना गुमनाम शिकायतों पे इस तरह के गंभीर पहलू नजर नहीं आते, खास करके वह भी तब जबकि अमले को इस दिनों, यानी कि सरकारी महकमों को इस दिनों बिजली, पानी, चिकित्सा सेवाओं पे ध्यान देना चाहिए, लेकिन चिकित्सा सेवाओं में तो लोगों के ऑपरेशन तक नहीं हो रहे, हवाला आचार संहिता का दिया जा रहा है। तो फिलहाल इस सरकार का भगवान ही मालिक हैं। मौजूदा स्थिति में चार जून तक सारी चीजें पेंडिंग हैं, चाहे वो चिरंजीवी के अपडेशन हो, चाहे सर्वर को डाउन बता के या सोच को या सरकारी चेतना ही डाउन नजर आ रही है। खैर उस पर बात नहीं करेंगे, बात करेंगे फिलहाल सांचौर जिले में ये जो जांच चल रही है, इसमें कई रसूखदारों के नाम हैं। उन रसूखदारों में विधायकों, पूर्व विधायकों के निजी सचिव का नाम प्रमुखता से आया और उसके बाद बहुत सारे नाम डाले गए। एक एंगल सामने आया कि कौन है यह व्यक्ति जो गुमनाम और तैयारी करने वाला व्यक्ति परीक्षार्थी खुद को बता रहा है। करीब तीन दर्जन नामों पे तगड़ा रिसर्च इस बंदे ने किया है और अगर ये व्यक्ति वाकई में अभ्यर्थी है तो बड़ा सवाल ये है कि अगर ये प्रतियोगी परीक्षाओं का अभ्यर्थी है तो इसकी तैयारी तो गजब रही होगी और इसके बावजूद सिलेक्शन नहीं हुआ तो बंदा आहत हुआ है, यानी कि बड़ा शिद्दत से तैयारी करता है बंदा। सांचौर के लगभग सभी पॉलिटिशियन, लगभग सभी जो बीते तीस साल से सांचौर की politics, पैंतीस साल से सांचौर के विधायक बन रहे हैं, उनका नाम इस प्रकरण में आ गया है। सांचौर में politics करने वाले, मतलब लेजिस्लेशन की politics करने वाले तमाम लोगों का एक व्यक्ति जो कि बड़े नेता हैं उनका नाम नहीं है, तो लोगों का ध्यान उसी तरफ जा रहा है कि यह जो रिसर्च हुआ है जो एक आदमी के बूते की चीज नहीं है। दूसरा, इसमें एक खास एंगल का ध्यान रखा गया है कि एक ही सिस्टम से जुड़े हुए लोगों को अपीज करने की कोशिश है, खास करके जो भी बना उसका नाम दे दिया गया। तो वो हम वीडियो में पहले भी कह चुके कि उन तमाम लोगों के खिलाफ जांच होनी चाहिए जिन पे आरोप हैं। अगर उन पे आरोप प्रमाणित नहीं पाया जाता तो वो नौकरी अगर मेहनत से पाते हैं तो उनकी ओर से भी इस व्यक्ति का पता लगाया जाना चाहिए कि किसने गुमराह किया। तमाम चीजें हैं, खास करके सरकारी सेवाओं में चयन हुए इनमें से वो लोग जो अपने दम पे हुए हैं, तो मेहनत तो की है निश्चित तौर पे, लेकिन छोड़ा नहीं जाना चाहिए जिनके खिलाफ शिकायतें हैं और कितने ही प्रभावशाली हैं, गिरिबान पकड़ के अंदर डाला जाना चाहिए निश्चित तौर पे, क्योंकि हजारों लाखों लोगों के भविष्य, उम्मीदें तोड़ने का काम जो हुआ है पेपर लीक वाला, उस पर सरकार गंभीर है और गंभीर बनी रहेगी, यह उम्मीद हम करते हैं। नहीं बनी रहे तो गिड़गिड़ाने का असर होता नहीं, पेट भरकर गालियां और आह भरकर बद्दुआ, दुष्यंत कुमार लिख गए। तो यह जो सांचौर वाला खेल चल रहा है, अब चूंकि इलेक्शन जिस दिन पूरा हुआ दूसरे चरण का, उसी दिन वो फाइल सीएमओ से चलना, फिर आचार संहिता के दौर में ही आईजी पाली की ओर से एसपी सांचौर को, एसपी द्वारा तमाम थाने प्रभारियों को, खास करके करड़ा, रानीवाड़ा, ये जो साइड वाले थाने हैं जिले के, इन थानों में आरोपियों का उल्लेख नहीं इन थाना क्षेत्रों में, लेकिन सभी थाना प्रभारी जांच करेंगे, देखिए कैसी जांच होती है। यह तमाम चीज हैं और ये परिवाद जो है इसको सरकार ने बड़ी गंभीरता से लिया है और इस परिवाद की जांच तय करेगी कि आने वाले पांच साल में सांचौर की पॉलिटिक्स कैसे चलेगी। तो तय करने में वो कौन है जिसने ये तय करना सुनिश्चित किया कि जांच हो, इस तरीके से हो और इन इन लोगों के खिलाफ हो। बड़ा सवाल है। सांचौर चूंकि मारवाड़ में सबसे ज्यादा अगर चर्चा का विषय कहीं था चुनाव में, तो मैं सांचौर मानूंगा पॉलिटिकली, क्योंकि विधानसभा चुनाव में शिव सीट भी चर्चा में थी, लेकिन शिव सीट में रविंद्र सिंह भाटी का चुनाव अलग तरीके का चुनाव था, एक नई उम्मीद और एक नए तरीके के पॉलिटिशियन की एंट्री थी। यहाँ पुराने पॉलिटिशियंस की रार थी, भाजपा दो खेमों में बट गई, तमाम मंडल अध्यक्षों के इस्तीफे हो गए, जिला अध्यक्ष जो ये दावा करते थे कि वो कड़बी विहीन कर देंगे और उनका उन्होंने बागियों को मनाने की कोशिश की, शुरुआत भी नहीं करने दी, और यह सांचौर जो है वो भाजपा अलग थलग सी पड़ गई और भाजपा 2003 के बाद यह चुनाव नहीं जीत पाई है। लगातार लगातार चार चुनाव भाजपा यहाँ हारी है। तो भाजपा का ये मलाल कि इस पॉलिटिकल ब्लैकमेलिंग से कैसे निकला जाए, ब्लैकमेलिंग शब्द भाजपा की ओर से इस्तेमाल किया जा सकता है निश्चित तौर पे, परंतु सांचौर जो है वो गुजरात से एंटर एंट्री, कभी पाकिस्तान से टच होता था ये इलाका, जब गुड़ा मलानी इलाका इस जिले का हिस्सा हुआ करता था, सांचौर सॉरी जालोर जिले का। बाद में करीब 50 साल के पहले ये चीज़ें अलग हो गई कि पांच जिलों की सीमा के बजाय चार ही जिलों की सीमा लगे तो ठीक रहेगा, बजट जो है वो सीमा विकास वाला बजट जो है वो चार जिलों में बटे। खैर अलग चीज़ें हैं, परंतु जालोर सांचौर में यह लिस्ट जो है ये चर्चा का विषय है और इसमें वो लोग जो अपने आप को निर्दोष बता रहे हैं, सभी बता रहे हैं निर्दोष, तो वो चाहते हैं कि गुमनाम वाला व्यक्ति कौन है, उनके खिलाफ शिकायतें सही है तो निश्चित तौर पे तरीके से जांच होनी चाहिए, पहले भी मैं कह चुका, और अगर गलत हैं तो भी जांच होनी चाहिए निश्चित तौर पे। और यह लिस्ट जो है कईयों की हालत खराब किए हुए हैं, हलकान किए हुए हैं। आपको क्या लगता है कमेंट करके बताएं, वीडियो को लाइक शेयर करें। धन्यवाद।